आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे high performance liquid chromatography के हवाले से, जिसको हम लोग दो और नाम से भी पढ़ते हैं। वो क्या है वो दो नाम? High pressure liquid chromatography और एक शॉर्ट नाम है HPLC chromatography, वहां पर फिर बाद में लगाया जाता है। तो ये आप लोगों के सामने नाम हो गए। और आज का लेक्चर जो है इसमें हम इस chromatography के हवाले से जो पढ़ेंगे बातें, वो कौन कौन सी बातें हैं। पहले हम पढ़ेंगे chromatography क्या है, कि chromatography को हम जानेंगे, फिर उसके बाद हम आएंगे टुवर्ड्स the HPLC introduction, फिर यहाँ पर हम इसको इंट्रोड्यूस करेंगे। बाद में फिर हम कुछ मेन कंपोनेंट्स जानेंगे किसी भी chromatography के लिए जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं या जो रिक्वायर्ड है जो मेन कंपोनेंट्स वो जानेंगे। फिर उसके बाद जो है HPLC के अपने कंपोनेंट्स जानेंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर instrumentation या मटेरियल जो आप कह सकते हैं जो चाहिए होते हैं HPLC को परफॉर्म करने के लिए वो जानेंगे। और फिर उसके बाद हम वर्किंग और प्रिंसिपल पढ़ेंगे और लास्ट में हम पढ़ेंगे types of the HPLC। तो स्टार्ट करते हैं with the first one, that is a chromatography. के chromatography है क्या? यहाँ पर लिखा है technique used to separate the components of mixture. ये एक ऐसी टेक्निक है जो किसी भी मिक्सचर के जितने अंदर जितने भी कंपोनेंट होते हैं ना, उस कंपोनेंट्स को सेपरेट करते हैं हम लोग। तो कोई भी टेक्निक आप यूज करो किसी मिक्सचर के कंपोनेंट को सेपरेट करने के लिए, उसे कहते हैं chromatography. अभी HPLC क्या है? High performance liquid chromatography. इसको हाई परफॉर्मेंस या high pressure liquid chromatography भी कहते हैं। अभी सवाल ये पैदा होता है कि इसको हाई परफॉर्मेंस क्यों कहते हैं, इसको high pressure liquid chromatography क्यों कहते हैं? जवाब ये है कि हाई परफॉर्मेंस इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके परफॉर्मेंस अच्छी है, मतलब ये बहुत अच्छे तरीके से सेपरेशन करता है। और अभी सवाल फिर पैदा होता है कि इसकी परफॉर्मेंस क्यों अच्छी है। अब जवाब ये है कि इसकी परफॉर्मेंस अच्छी इसलिए है कि इसमें हम लोग दो चीज़ें यूज़ करते हैं। हमारा जो स्टेशनरी फेज है उसका साइज बहुत छोटा होता है, यहाँ पर बढ़ेंगे इसको मजीद भी, और साथ में हम प्रेशर को भी यूज़ करते हैं। प्रेशर और साइज छोटे होने की वजह से फिर ये जो chromatography परफॉर्म होगी इसके रिजल्ट जो है बहुत अच्छे होते हैं, इसकी रेजोल्यूशन बहुत अच्छी होती है, मतलब बहुत अच्छे तरीके से हमारे कंपोनेंट से सेपरेट करता है। तो इसकी वजह से क्या हुआ, इसकी परफॉर्मेंस अच्छी होती है, तो इसलिए इसको बोलते हैं high performance liquid chromatography. और दूसरा ये कि इसमें हम लोग प्रेशर को इन्वॉल्व करते हैं, प्रेशर की यहाँ पर यूज होती है, इसको बोलते हैं high pressure liquid chromatography. अभी लिक्विड क्यों कहते हैं? chromatography तो हम समझ गए, ये टर्म बाकी है। लिक्विड क्यों कहते हैं? लिक्विड इसलिए कहते हैं कि इसमें हमारा जो मोबाइल फेज होगा वो लिक्विड होगा। अभी हम पढ़ते हैं मेन कंपोनेंट्स ऑफ chromatography, यहां तक तो बातें समझ आ गई, ओके। अभी कोई भी chromatography अगर आप परफॉर्म करते हैं, उस chromatography के दो बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं। वो क्या क्या है? मोबाइल फेज और स्टेशनरी फेज। मोबाइल फेज वो होता है जो मूव करता है, मोबाइल नाम से जाहिर है। और स्टेशनरी भी आप लोग जानते हैं कि स्टैंडिंग या स्टैग्नेंट फेज जो है उसको स्टेशनरी फेज कहते हैं। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट फेज होते हैं, इन्हीं की वजह से जो है हमारे कंपोनेंट सेपरेट होते हैं।
अभी इन्हीं दो फेजेस को हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे रिगार्डिंग HPLC। HPLC की भी हमारे पास स्टेशनरी फेज है और मोबाइल फेज है, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं। तो regarding stationary phase point of view हम लोग यूज़ करेंगे सिलिका, एलुमिना और सेलुलोज, लेकिन जो मोस्ट कॉमन यूज्ड है वो है सिलिका। और मोबाइल फेज की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम लोग सॉल्वेंट लेंगे या फिर मिक्सचर सॉल्वेंट लेंगे, जो पोलर नॉन पोलर दोनों हो सकते हैं, मींस it can be organic और इनऑर्गेनिक, कोई भी आप लोग यूज कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि किस टाइप की chromatography आप परफॉर्म कर रहे हैं, टाइप्स यहाँ पर पढ़ेंगे। तो अभी आते हैं टुवर्ड्स द instrumentation और the materials required to perform this chromatography. हमें चाहिए सॉल्वेंट रिजर्वायर जिसमें हम मोबाइल फेज यूज करते हैं, पुट करते हैं, और यहाँ पर हमें चाहिए प्रेशर पंप जिसके जरिए से मोबाइल फेज आएगा फिर, और यहाँ से सैंपल इंजेक्टर चाहिए जहाँ पर से हम सैंपल को इंजेक्ट करेंगे, और यहाँ पर कॉलम चाहिए जिसमें हम लोग स्टेशनरी फेज को पुट करेंगे, और यहाँ पर हमें डिटेक्टर और साथ में कलेक्टिंग ट्यूब और आखिर में रीड डिवाइस चाहिए जिसमें हम लोग अपना एक रिजल्ट लेंगे। तो अभी इसी इंस्ट्रूमेंट को हम परफॉर्मेंस के जरिए से सीखते हैं कि ये किस तरह वर्क करता है। वर्किंग आप कह सकते हैं कि भी हम वर्किंग पढ़ेंगे, फिर उसके बाद हम प्रिंसिपल पढ़ेंगे और फिर लास्ट ज़ाहिर सी बात है टाइप्स पढ़ेंगे। आपने सॉल्वेंट को यहाँ पर पुट तो किया है, यहाँ पर पंप जो है इसके जरिए से हम लोग सॉल्वेंट को पंप आउट करेंगे ना इस रिजर्वायर से, इस टंकी से। और ये जो पंप है इसका प्रेशर जो है तकरीबन thirty five to forty five mega pascal होता है, और जो एवरेज अक्सर औकात जिक्र करते हैं कि फोर्टी मेगा पास्कल इसका प्रेशर होता है। मतलब इतने प्रेशर के थ्रू जो है ये सॉल्वेंट यहाँ से निकलता है, और फिर ये सॉल्वेंट हम यहाँ पर फिर इस स्टेशनरी फेज को के थ्रू रन करवाते हैं, तो फिर यहाँ से ये निकलेगा, जाएगा। सॉल्वेंट से मेरा मतलब है हमारा मोबाइल फेज, ओके। तो ये मोबाइल फेज यहाँ से ये जो प्रेशर पंप है प्रेशर से निकालेगा और फिर प्रेशर ही से यहाँ से क्रॉस करवाएगा, हमारे इस स्टेशनरी फेज से क्रॉस करवाएगा। आप कह सकते हैं कि हम लोग अपना जो मोबाइल फेज है फिर वो रन करवाते हैं यहाँ से। और इन द मीन वाइल जैसे ही हम लोग ये मोबाइल फेज रन करवाते हैं, यहाँ पर से हम लोग सैंपल भी इंजेक्ट कर लेते हैं। सैंपल को जब हम इंजेक्ट करते हैं कि सैंपल के अंदर तो बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं। सपोज कीजिए कि हमारे सैंपल के अंदर one two three four five components हैं। सपोज जब हम यहाँ से रन करवाते हैं तो ये कंपोनेंट्स जब जाते हैं यहाँ पर, तो आप अभी यहाँ पर कंसंट्रेशन कर ले कि यहाँ पर एक मोबाइल फेज भी जा रहा है और साथ में हमारे कंपोनेंट्स भी जा रहा है। तो मोबाइल फेज जो है कंपोनेंट्स को यहाँ पर सेपरेट करवाएगा। अभी यहाँ पर सेपरेशन दो कर रहे हैं, एक मोबाइल फेज और एक हमारे पास क्या है, स्टेशनरी फेज है। अभी डिपेंड करता है कि हमारे इस मिक्सचर के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स हैं, इन कंपोनेंट्स का किसके साथ इंटरेक्शन ज़्यादा है। अगर हमारे इन कंपोनेंट्स का मोबाइल फेज के साथ इंटरेक्शन ज़्यादा हुआ तो फिर वो कंपोनेंट्स आसानी से और जल्दी निकलेंगे। अगर कम हुआ तो फिर वो कंपोनेंट्स थोड़े से आहिस्ता निकलेंगे, क्योंकि उन कंपोनेंट्स का जो फिर इंटरेक्शन है वो हमारे स्टेशनरी फेज के साथ होता है। तो क्या होता है, सपोज कीजिए हमारा कंपोनेंट नंबर वन जो है इसकी जो इंटरेक्शन है या बॉन्डिंग की एबिलिटी है वो हमारे पास जो स्टेशनरी फेज है, स्मॉल साइज का जो स्टेशनरी फेज है इसके साथ ज़्यादा होता है। तो ये पहले यहाँ पर थोड़ा सा मतलब ज़्यादा देर तक यहाँ पर रुकेगा, फिर उसके बाद जो सेकंड है ये जाएगा, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, फिर फाइव।
अभी जो फिफ्थ वाला है, इसकी जो इंटरेक्शन थी वो हमारे मोबाइल फेज के साथ ज़्यादा थी, तो ये पहले यहाँ से बाहर जाएगा, इल्यूट होगा फर्स्ट। जब भी यहाँ से ये आएगा तो पहले हमारा जो डिटेक्टर है वो डिटेक्ट करेगा पहले पहले मोबाइल फेज को, फिर उसके बाद हमारा ये जो कंपोनेंट्स हैं वो आएंगे बाहर एक एक करके, तो फिर वो डिटेक्टर उनको डिटेक्ट करेंगे। फिर उसके बाद ये रीड आउट डिवाइस की तरफ जो है पैगाम जो है वो देगा, सिग्नल देगा। फिर वहाँ पर हम लोग देखेंगे हमारा ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। फिर इसको हम देख करके आगे बात डिस्कस करते हैं। उससे पहले यहाँ पर ये बात भी मैं क्लियर करूँ कि यहाँ पर जो हमारे सैंपल आ रहा है कंपोनेंट्स और साथ में जो आ, हमारा ये मोबाइल फेज आ रहा है उसको हम यहाँ पर कलेक्टिंग ट्यूब में कलेक्ट करते हैं और साथ में डिटेक्टर जो है उनको डिटेक्ट करके फिर सिग्नल फॉरवर्ड करता है रीड आउट डिवाइस की तरफ। अभी यहाँ पर रीड आउट डिवाइस में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर इस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में आपके पास रिटेंशन टाइम और एक्स एक्सिस पर होगा, वाई एक्सिस पर होगा कंसंट्रेशन। तो ये रिटेंशन टाइम जो है असल में वो टाइम है जो हमारा सैंपल कंज्यूम करता है स्टेशनरी फेज में स्टे करते वक्त। तो वेल अभी क्या होगा, हम किस तरह से इसको पहचानेंगे। ये हमारे पास जो पीक्स होंगे, पहले मैं इस पीक्स को बताऊं कि पीक्स इस तरह से क्यों है। अभी एक पीक है, फिर थोड़ा सा स्पेस है, फिर दूसरा पीक है। वो इसलिए कि पहले तो हमारा क्या आ रहा है, हमारा पहले सॉल्वेंट आ रहा होता है, फिर उसके बाद जो है हमारा सैंपल का जो कंपोनेंट है वो आ रहा होता है। तो अब पहला मोबाइल फेज, फिर उसके बाद कंपोनेंट आ रहा होता है। अभी यहाँ पर पीक जो है, पहला पीक दूसरा पीक किसका होगा? जाहिर सी बात है कि हमारा पहला पीक उसका होगा जो पहले निकलेगा, और ये पहले जो निकलने वाला है इसकी इंटरेक्शन हमारे मोबाइल फेज के साथ ज़्यादा होती है। तो अभी आप लोग ये बात जान भी चुके हैं पहले कि हमारा मोबाइल फेज पोलर भी हो सकता है, नॉन पोलर भी हो सकता है। तो फिर उसी के मुताबिक हम लोगों ने अगर पोलर यूज़ किया है तो फिर ये वाला पीक जो होगा ये हाइड्रोफिलिक होगा, अगर हमने नॉन पोलर यूज़ किया है तो फिर ये वाला पीक जो है वो हाइड्रोफोबिक होगा। इन शॉर्ट इस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को देखते हुए हम ये बताएंगे कि यहाँ पर से पहले हमारे पास जो मोबाइल फेज निकल रहा है उसके साथ जो पहला कंपोनेंट निकलेगा ये पहला उसका पीक है, फिर उसके बाद जो नेक्स्ट निकलेगा ये उसकी पीक है। इस तरह से पीक बनते जाएंगे। इसको हम फिर लोग क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे स्टैंडर्ड के साथ। तो हमारे कोई भी जो परफॉर्मेंस हम करते हैं तो हमारे पास एक स्टैंडर्ड वैल्यू होती है, फिर हम उसके साथ अपना जो ये अभी मौजूदा रिजल्ट है उसको मैच करते हैं। मैच करने के बाद हम आसानी से जान सकते हैं कि हमारे इस मिक्सचर में कौन कौन से कंपोनेंट्स मौजूद हैं। तकरीबन बात काफ़ी वाज़ेह और सिंपल है। अभी यहाँ पर तो हमारी वर्किंग भी होगी। अभी प्रिंसिपल की बात हम करते हैं। What is the principle of this chromatography. अभी यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर बेसिक प्रिंसिपल क्या है कि हमारा जो सॉल्वेंट है वो मूव कर रहा है और हमारा जो सैंपल है, कंपोनेंट्स जो है मिक्सचर के ना, वो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, एड्सॉर्ब कर रहे हैं। तो जिसकी वजह से हमारा प्रिंसिपल क्या हो जाएगा, एड्सॉर्प्शन हो जाएगा। प्रिंसिपल इज एड्सॉर्प्शन. इसको मजीद बड़ा चढ़ा करके पेश नहीं करो, सिंपल सी बात है। हमारा सैंपल के साथ क्या हो रहा है, यहाँ पर हमारा जो सिस्टम है वो सैंपल के साथ क्या कर रहा है, सैंपल जो है वो एड्सॉर्ब करके निकल रहा है ना। अभी इन सब की एड्सॉर्प्शन थी लेकिन इसकी एड्सॉर्प्शन कम थी, फाइव की कम थी, फिर उसकी फोर की थी, मतलब एक की सबसे ज़्यादा एड्सॉर्प्शन थी। कंपोनेंट नंबर वन हमारे मिक्सचर में पांच कंपोनेंट्स थे, तो हमारा कंपोनेंट नंबर वन जो था इसकी एड्सॉर्प्शन ज़्यादा थी तो वो यहाँ पर रहा, और फिर आहिस्ता आहिस्ता से ये भी जाएगा। तो इस तरह से हमारे जिसकी एड्सॉर्प्शन कम थी वो पहले निकल गया था, पहले इल्यूट हुआ था। तो इस तरह से आप लोग कह सकते हैं कि हमारा यहाँ पर सैंपल जो है वो एड्सॉर्प्शन कर रहा था।
एड्सॉर्ब कर रहा था, एडजर कर रहा था। तो अगर कोई भी आपका सॉल्यूट हो, लिक्विड हो या फिर गैस हो, वो एक सॉलिड सरफेस के साथ स्टिक करके जाए तो इसको बोलते हैं एडहेशन। और ये मैकेनिज्म क्या है? एड्सॉर्प्शन कहलाता है, एड्सॉर्प्शन। तो हमारा प्रिंसिपल क्या है? Adsorption. Simple one word, adsorption is our principle. अभी आते हैं टुवर्ड्स द टाइप्स। अभी इसी स्टेशनरी फेज के ऊपर हमारे पास कितने टाइप्स हैं? 1 2 3 4, 4 टाइप्स है इसी स्टेशनरी फेज के मुताबिक। The very first one is normal phase HPLC. अभी नॉर्मल फेज क्या होता है HPLC? उसमें हमारे पास जो स्टेशनरी फेज है ये पोलर होता है और मोबाइल फेज जो है वो नॉन पोलर होता है। अभी एक ट्रिक के जरिए से आपको मैं दोनों नॉर्मल फेज और रिवर्स फेज समझाऊंगा। वो ट्रिक क्या है? पहला मैंने कहा कि हमारा जो नॉर्मल फेज chromatography है उसमें हमारा स्टेशनरी फेज जो है वो क्या होता है? पोलर होता है, और मोबाइल फेज जो है वो क्या होता है? नॉन पोलर होता है। ये हमारा किसका है? ये नॉर्मल फेज का है। यहाँ पर मैं लिखूँ एन फेज, नॉर्मल फेज। और पहली बात तो होगी। दूसरी बात, रिवर्स फेज के क्या है? रिवर्स में इसका रिवर्स ले, वो किस तरह से? स्टेशनरी फेज आपका बन जाएगा नॉर्मल फेज, मतलब नॉन पोलर, और जो मोबाइल फेज है वो आपका बन जाएगा पोलर। अभी ट्रिक क्या है, किस तरह से याद करना है? सिर्फ पहला वाला याद करो, नॉर्मल फेज वाला, दूसरा आपको खुद याद हो जाएगा। तो वो किस तरह से मैंने याद किया है, पहले मैं लिखता हूँ नॉर्मल फेज का एन, फिर स्टेशनरी फेज का लिखता हूँ मैं पी, यहाँ पर डॉट दूंगा, और फिर मोबाइल फेज का एन पी लिखूंगा, N dot P dot N P. तो आप एन पी एन पी से याद कर सकते हैं। अभी नॉर्मल फेज में क्या होगा? स्टेशनरी फेज पोलर होगा, मोबाइल फेज नॉन पोलर होगा। ये आपने याद कर लिया, ऑटोमेटिकली इसका जो उलट होगा, अपोजिट होगा, वो आपका रिवर्स फेज HPLC होगा। I hope it's clear. यहां पर नेक्स्ट है size exclusion. Size exclusion क्या होता है? इसमें हमारा जो स्टेशनरी फेज है ये पोरस का होता है, तो ये फिर साइज के ऊपर जो है हमारे इस जो सैंपल है उसको फिर सेपरेट करता है। पोरस इस तरह से होता है कि हमारा जो स्टेशनरी फेज है वो पोरस होता है, तो इस पोरस में हमारे कंपोनेंट्स तो दो तरह के होते हैं, कुछ छोटे होते हैं कुछ बड़े होते हैं। छोटे कंपोनेंट्स जो हैं वो फंस जाते हैं पोर्स में, जो बड़े कंपोनेंट होते हैं वो पोर्स से साइड से निकल जाते हैं। तो ये हमारा क्या हुआ, इस तरह से ये सेपरेशन करवाता है। रिगार्डिंग size exclusion की अगर बात करें, आयन एक्सचेंज क्या है? आयन एक्सचेंज में हमारा स्टेशनरी फेज आयोनाइज्ड होता है, तो जिसकी वजह से फिर हम लोग जो सेपरेशन करते हैं हमारे कंपोनेंट का, तो फिर वो आयन एक्सचेंज का वाला HPLC के थ्रू हम करेंगे। तो ये हमारे पास टाइप्स है। अगर इसकी जो एक्सप्लेनेशन है थोड़ी सी फिर और हम मजीद नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इन शॉर्ट यहाँ पर टू द पॉइंट लेक्चर हुआ रिगार्डिंग HPLC। और अगर फिर भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, फील फ्री हमारे साथ आप पूछ सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन कमेंट बॉक्स आपके लिए हाजिर है। Thank you for watching.